हेलो नमस्ते, मैं हूं सुधा रानी। आप देख रहे हैं zest Bharat political quill stories. आज का मुद्दा स्टार्ट करने से पहले मैं सारे राइट विंग जर्नलिस्ट को, मीडियाज को पर्सनली कुदोस कहना चाहती हूं। मुझे बहुत पसंद आया। पैनलिस्ट में हिस्टोरियंस, जर्नलिस्ट एक कंबाइनली आप जैसे एमनेस्टी के पीछे पड़े हैं, मुझे पसंद आया। और ये Deep State को एक्सप्लेनेशन की जरूरत है। ये खाली पॉलिटिकल का इश्यू नहीं रह गया। इसको पेनेट्रेट करते हुए, Deep State में पेनेट्रेशन करते हुए, reading in between the lines करते हुए हम इनको चेज करना है। एटलीस्ट Deep State जैसे एमनेस्टी को कल आप लोग पीछे पड़ के उनको धो दिया, ऐसे ही Deep State को एटलीस्ट मैसेज जाना है कि अगर आप लोग भारत को टच करेंगे, we will penetrate you, will chase you, will tear you बोल के ये मैसेज तो क्लियर कट जाना है। ये आप कंबाइंडली कर सकते हैं। आपका यूनिटी ऐसा ही चलते रहे ताकि भारत और फैमिली सेफ, जब तक सेफ नहीं होंगे हम मिलकर काम करेंगे, ऐसा हम मैं उम्मीद रखती हूँ आप लोगों से। आज का मुद्दा है कि Deep State वाले लोग जो वहाँ के एक्सटर्नल अफेयर्स, वहाँ के फॉरेन मिनिस्ट्री को संभालने वाले, ये पॉपुलर लीडर्स नहीं है, मगर ये भारत जरूर आए हैं और यहाँ के चुने मुनिंदे अपोजिशन लीडर्स को मिल रहा है। तो क्या है इनका अंडरस्टैंडिंग लेवल? ये Deep State वाले इतना डायरेक्टली खुलम खुलम तो नहीं मिलेंगे, अगर मिलेंगे तो भी हमको इश्यू पता होना चाहिए वो किस लिए आए हैं, ताकि हम उनको उनका मैसेज को read in between the lines करके हम उनका जो वो टारगेट बना रहे हैं हम उसको एम की तरफ लेके जाके उनको पेनेट्रेट कर सके। तो इनका टाइमिंग अगर हम देखें तो ये यहाँ ये ऐसा दिख रहा है कि मोदी जी रशिया और यूक्रेन जाकर आना, अगर तुम आ, मैं ये पीस टॉक्स करा के या रशिया यूक्रेन वार रोक दिया तो तो पहला पॉइंट मैं कहना चाहती हूँ, रोक दिया तो मोदी जी मसीहा बन जाएंगे पीस टॉक्स के लिए। ये कौन नहीं होना चाहता है? तो ऑब्वियसली यू एस का Deep State है, मगर NATO, Ukraine, Russia want to stop the war. ये मगर अमेरिका आ, उसका धंधा तो चल गया, आर्म एमुनेशन को बेचकर वो खूब पैसा उसको ने प्रॉफिट लिया, मगर आ, ये स्टॉप रशिया तो कैपेबल है ट्वेंटी इयर्स तक वो लड़ेंगी, मगर क्या यूक्रेन लड़ सकती है, क्या नाटो देश लड़ सकती है? इस इश्यू को वो लोग स्टॉप the war बोल के वो लोग बोल रहे हैं, मगर अमेरिका एक तरफ चाहती है जब तक अमेरिका में इलेक्शंस कंप्लीट ना हो ये वार चलती लोग इसमें से इलेक्शंस का भी प्रॉफिट देखा जाए तो ये लोग अपने कंट्री में भी वॉरियर्स की तरह दिखाना चाहते हैं ना, तो We will not compromise any wrongs happening in the world बोल के उनको भी उनका जनता के सामने हीरोज बनना है, क्योंकि ये लोग चाहते हैं ये वार इलेक्शंस तक लड़े, मगर इन बिटवीन अगर कुछ रुक गया तो मोदी जी को मसीहा का स्टे बना देंगे सारे दुनिया।
वो रहे।
ये पॉजिटिव मोड भारत को नहीं मिलना है, ये इनका Deep State का पहला पॉइंट है। तो ये ये लोग टाइमिंग को लेकर चिंतित है कि आ, मोदी जी कब गए और उनका इलेक्शंस नवंबर में है, तो ये फर्स्ट पॉइंट हो रहा है मेरी तरफ के एनालिसिस से। आ, ये जोड़े तो ये लोग ये सब कह रहे हैं। दूसरी पॉइंट ये है कि नाटो देश इस वार को रोकना चाहती है, मगर वो कोई कुल्लम कुल्ला नहीं कर रहे है, तो सारे उनका नजरिया भारत की तरफ है। अगर ये सक्सेस हुआ तो भारत के में पॉजिटिव आएंगे। जो लोग ये Deep State वाले जो BANGLADESH में करा वो फ्लॉप हो गया, क्योंकि अब BANGLADESH कंगाल में आ गए हैं एक फ्लड से ही। सर मैं पिछले वीडियो में भी कही कि BANGLADESH में floods, natural disasters common to ये निकल के आ रहा है कि BANGLADESH में जो जो कचरा वो लोग करे वो BANGLADESH अब जाग रही है। इवन जमात इस्लाम भी कह रही है कि we want deep relations with India. वो कहाँ तक क्या है या स्टेटमेंट की वजह से स्टेटमेंट दिया ये तो पता नहीं, मगर uh, BANGLADESH का इकोनॉमी श्रिंकिंग में है, तो वो उनका वहां पे भी, क्योंकि अमेरिका में जिंदगी में जब से अमेरिका सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पावर संभाली वो किसी देश में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करती है, उसका सॉल्यूशन नहीं लेके आती है। उसमें से अब BANGLADESH भी एक हो गया। मगर इससे इजीली मत लीजिए right wing journalist, read in between the lines. उन लोगों को Deep State वाले the main point of this video क्या है कि वो लोग क्यों मिलने आए हैं, वो भी पर्टिकुलरली आप देख लीजिए तेलंगाना को ओवैसी और रेवंत रेड्डी जी जो एन डी ए का पार्टनर है चंद्रबाबू नायडू, गुपकार गैंग, वो सारे फार्मर्स का राजेश टिकैत जैसे लोग, वो लोग कश्मीर में मिलकर आए हैं। तो इसका मैं एनालिसिस करी थी, मैं reading reading between the lines अगर करके इनका देखा जाए तो ये कोई अगेंस्ट इंडिया का एटीट्यूड नहीं है, ये है Deep State वाले का। ये फॉरेन मिनिस्ट्री लोग चुन चुन के अपोजिशन लीडर्स को मिल रहे हैं। खालिस्तान का मूवमेंट, केजरीवाल जेल में है तो भी उनको परवाह नहीं, क्योंकि खालिस्तान मूवमेंट अब इनके हाथ में है। और ओवैसी को और गुपकार गैंग को और राजेश टिकैत जैसे फार्मर लीडर्स को ऐसे मिलना ये ये सजाती है कि क्योंकि Kamala Harris Israel Palestine war के बीच में अटक गई, तो कमला हैरिस जीतना है तो इस मुस्लिम वोट्स होना चाहिए। इंडियन डायस्पोरा अमेरिका में इतने टूटे होते हैं कि एक, एक लोग डेमोक्रेटिक को, एक रिपब्लिक को वोट डालते हैं, मगर अब इनका माइंडसेट क्या है, इनको इन लोग को इसको वोट दे रहे हैं ये पता नहीं चल रहा है। अमेरिका में बहुत सीरियसली ये लोग इस पर वार कर रहे हैं ताकि वो और ये Ukraine Russia war, Islam Palestine war चले, ताकि उनका डिफेंस आर्मामेंट्स वो वेपन्स को बेच सके। तो इसके लिए कमला हैरिस को सत्ता पे आने की ज़रूरत है, मगर इंडियन डायस्पोरा का क्या है उनके दिल में कुछ समझ में नहीं आ रहा। इसीलिए वो लोग यहाँ के लोगों को मीटिंग करके, क्योंकि इंडिया से बहुत मुस्लिम्स और particularly Telugu particularly Telugu states है हम देखें तो तेलंगाना से रेड्डीज, आंध्रा से रेड्डीज और कम्मा लोग वहाँ पे बहुत सारे सेटल्ड है। ये बहुत डायस्पोरा में वोटिंग में बहुत काम आते हैं। इंडिया ताना नाटा वो सब एसोसिएशंस है, इसलिए ये इफेक्टिव इसीलिए है क्योंकि यहाँ के तेलंगाना स्टेट फॉर्मेशन में भी अमेरिकन आउटसोर्स यहाँ पे बहुत इन्फ्लुएंस दिखाई, इसीलिए ये लोग जानते हैं इंडियन डायस्पोरा का इम्पोर्टेंस क्या है अमेरिकन इलेक्शंस में जानते हैं, इसीलिए वो लोग चुन चुन के चंद्रबाबू नायडू से, वो वैसी से, गुपकार गैंग से मिल रहे हैं। और बंगाल का ममता दीदी का कुछ फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वहाँ पे कम ही लोग हैं, और पंजाब का खालिस्तान मूवमेंट इनके हैंड में है तो उनका वोट्स तो मिलेगी, मगर रिमेनिंग किसके वोट तरफ जा रहे हैं ये कंफ्यूजन में है, वो लोग कभी रिवील नहीं करते हैं। तो ये हमारा स्ट्रेंथ। ये दिखावे का ड्रामा जो वहाँ के अमेरिकन मुस्लिम्स जो कर रहे हैं, जय पालस्तीना, स्टॉप the war, ये इसराइल गाजा वॉर ये बोल के बोलने वाले, ये कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में कभी आप ये मत सोचिए कि अकेला एफ बी आई या अमेरिकन गवर्नमेंट ही इस यूक्रेन रशिया वार या इसको कर रही है। Even citizens are involved in this war. Capitalistic society में से सिटीजन्स को इससे बड़ा क्या हम एग्जाम्पल दे सकते हैं, वो they are equally involved with their government. तो इसको इजीली मत लीजिए। तो अब जो अगेंस्ट देखा जा रहे हैं कमला हैरिस, वो उसको काउंटर पार्ट करने के लिए
मैं राइट विंग जर्नलिस्ट से रिक्वेस्ट करती हूँ, आप लोग इस पर नजरिया डालिए और पूछिए अमेरिकन सिटीजन्स को कि ये Deep State वाले जो युद्ध करा रहे हैं उसमें आपका इन्वेस्टमेंट खराब हो रहा है, यूक्रेन में आपने जितना इन्वेस्ट किया वो बर्बाद हुआ, क्या आप you blood is there in your hands बोल के उनको समझाइए। ऐसा उनसे आप बात करने की कोशिश करिए। आपका इतना बड़ा नेटवर्क है, आप कर सकते हैं।
जब वो हमारे इलेक्शंस में इंटरफियर होके जॉर्ज सोरोस का ये टूल किट यहाँ पे काम करके जब इंडी पार्टीज को निन्यानवे वो सीट्स कांग्रेस को दिला सकते हैं, क्या हम हमारे जो फेवर है भारत के लिए उनको जिताने के लिए क्या हम कोशिश नहीं करना चाहिए? तो मैं राइट विंग जर्नलिस्ट से सब में please concentrate on American elections. वो हमारे इस Deep State है, अगर उनका नेक्सस कट कर दिया तो हमको टाइम मिलेंगे ये नॉर्थ ईस्ट को स्टेबलाइज करने के और BANGLADESH पर कंसंट्रेट करने का हमको टाइम मिलेगा। और और एक इम्पोर्टेंट इश्यू देख रही हूँ कि ये Deep State वाले इसीलिए आए क्योंकि शेख हसीना BANGLADESH प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे है, तो अब शायद इस इलेक्शंस के बाद अपोजिशन का मुद्दा ये होगी कि कब निकालेंगे शेख हसीना, उनसे अब भारत का बर्डन है, नहीं तो BANGLADESH से उनको वापस बुलाने का उन लोगों का दबाव ये सब होने वाली है। तो इसीलिए नजरिया रखिए, हम अमेरिकन इलेक्शंस में घुसना है। We have to penetrate into deep into deep state and we have to expose them, we have to bombard them with our knowledge. तो राइट विंग जर्नलिस्ट, इससे क्या होगी, जब हम उनका कंसंट्रेशन को खत्म करेंगे तो Bharat will be safe for another five years. So हमारा फैमिली सेफ करके बोलना है तो अमेरिकन इलेक्शंस में हम कंसंट्रेट करना है। वो जीतना इंडिया के लिए अच्छा नहीं है, जो ट्रम्प को जितवाना हमारा पहला कॉन्सेप्ट होना चाहिए। ये राइट विंग जर्नलिस्ट करेंगे ऐसे उम्मीद रखती हूँ। I think आप इस Deep State वाले क्यों अपोजिशन लीडर्स को मिलने आए, एनालाइज किया वो अच्छी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर एक वीडियो में मिलने तक मैं लेती हूँ अलविदा। जय हिंद, जय भारत।